Hello friends, happy Diwali to all of you. I hope आप सेफ रहो, सुरक्षित रहो, थोड़ा पटाखों से दूर रहो। आपका और आपके परिवारजनों का ये Diwali बहुत अच्छा बीते। हालांकि कोरोना के बाद से हमारा मेल मिलाप थोड़ा सा बंद हो गया एक दूसरे से, लेकिन फिर भी थोड़ा सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके हम लोग ये Diwali celebrate कर रहे हैं। तो मैंने भी दीप दिए जला लिए, पूजा कर लिए हैं और मैं आप लोगों से अब अपना ये Diwali vlog शेयर करूंगी। तो चलिए देखते हैं आज मैंने क्या-क्या Diwali पर किया, क्या-क्या बनाए और देखते हैं। और अभी मैं जा रही हूँ नीचे, नीचे नीचे का भी क्लिप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए एंजॉय करिए मेरा ये ब्लॉग, Diwali vlog. तो चलते हैं।
तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरी रंगोली से। मुझे रंगोली बहुत अच्छी तो नहीं आती है, लेकिन हाँ आ, मैं बना लेती हूँ रंगोली थोड़े बहुत, क्योंकि मैं यहाँ पे मैंने वही हाँ, बनाने की कोशिश की है। और बस चलिए शुरुआत करते हैं रंगोली के बाद देखते हैं मैंने क्या-क्या बनाया आज। तो आज हमारे यहाँ पकोड़े बनते हैं, जिसमें विशेष तौर पे चने के पकोड़े, आ, मतलब जितने भी तरह के पकोड़े आप बना सकते हो बना लो। और इस दिन सुबह वही छोले मिठाई वगैरह तो चलती ही रहती है, लेकिन शाम आते आते तक मीठा बिल्कुल भी खाने को मन नहीं होता है। और मेरी सासू माँ भी बस ये पकोड़े बहुत शाम में बनाती थी, तो बस वही मैं फॉलो कर रही हूँ। मैंने यहाँ आलू के, गोभी के, प्याज के और मिर्ची के और आलू बोंडे के पकोड़े बनाए हैं, सब मिक्स पकोड़े बनाए हैं। और आज के दिन हम लोग रात में चावल और दाल खाते हैं, रोटी नहीं पकती है, तो बस मैं वही बना रही हूँ। और यहाँ पे मैं वही पकोड़े निकाल रही हूँ। ये छोटी वाली कढ़ाई देख रहे हो आप, ये ना बहुत इजी इसमें पकोड़े निकल जाते हैं, क्योंकि आप अगर नॉन स्टिक डालो या थोड़ी मोटे तह वाली कढ़ाई डालो ना, तो पकोड़े पकाने में बहुत टाइम लगता है। और बहुत सारा जब होता है तो मैं ये छोटी सी कढ़ाई यूज़ करती हूँ। तो बस बन गए हैं पकोड़े। और ये देखिए चटनी पकोड़े, आप भी आइए एंजॉय करिए। तो और आप लोगों ने क्या बनाया, क्योंकि दीपावली से पहले भी मीठा खाओ, फिर उस दिन भी खाओ, आना जाना लगा रहता है, तो शाम में चटपटा हो जाए। और फिर यहाँ मैं पूजा कर रही हूँ, पूजा भी वही मैं कर रही हूँ। पहले सुबह तो पूजा करती हूँ सुबह के समय, लेकिन शाम में आ, हमारे यहाँ भोग लगते हैं, लक्ष्मी जी गणेश जी को लड्डू का भोग लगता है, तो बस वही मैं नहा कर फिर वो कर रही हूँ। और बस मैं यहाँ सब रेडी करके रख रही हूँ। और आज आज के दिन हम और मेरे पति देव जी दोनों मिलकर ही आरती साथ में करते हैं, क्योंकि और दिन तो छुट्टी उनकी होती है, नहीं होती है, लेकिन इस दिन तो हमेशा रहती है। तो बस हम दोनों मिलकर इस दिन शादी को मेरे ग्यारह साल हो गए हैं, होने वाले हैं। और ये नियम हम लोग ऐसा करते हैं कि जब भी उनकी छुट्टी होती है, चाहे या नवरात्रा में पड़े या दीपावली में पड़े, तो हम दोनों मिलकर ही दिए दिए या और बस यहाँ पे हम दोनों मिलके वही कर रहे हैं। पहले लक्ष्मी जी की आरती, सॉरी, पहले गणेश जी की आरती होती है, फिर लक्ष्मी जी की आरती होती है। ऐसे सभी जानते हैं कि कोई भी पूजा के शुरुआत में पहले हम लोग गणेश भगवान की आरती करते हैं। और ये अच्छा लगता है कि इनका भी पूजा पाठ में अच्छा मन लगता है। और बस हम दोनों मिलकर यही आरती कर रहे हैं। गुन्नू नीचे पोडियम पर खेलने गया, इन लोग की तो मस्ती अलग होती है बस, लेकिन वो आए फिर मैं उसे भी आरती वगैरह दिलवा दूँ। और होता है ना कि मम्मा मैं अभी नहीं आऊँगा, बाद में आऊँगा, तो बस यहाँ हम ही दोनों मिलकर पूजा स्टार्ट करके आरती कर रहे हैं बस। ये यहाँ पे आ गया है, ऐसे मन लगा कर आँख बंद करके पूजा कर रहा है, जैसे कितना मन लगा रहा है, लेकिन बहुत पकड़ के मैं लाई हूँ नीचे से, क्योंकि आज इन लोग की मस्ती हो रही है। बस इनको भी अब जाना है जल्दी जल्दी, बस हो गई। और बस हम लोग भी नीचे जाके देखते हैं पोडियम का क्या हाल है। ये देखिए मेरे पोडियम से कितनी रौनक लगी है। सही पूछो तो Diwali शाम को ही हम हाउस वाइफ को पता चलती है, जब सारे काम निपट जाते हैं और बाहर खड़े होकर इन लाइटों को देखना, दिए को देखना बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए मेरे सोसाइटी में कैसे सभी लोगों ने रंग बिरंगे कलरफुल जो होते हैं वो बल्ब लगा रखे हैं। और यहाँ पे ये गुन्नू को पटाखे जलाने में मदद कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पे कोई भी आवाज़ वाले पटाखे बैन है, इसीलिए जो भी थोड़े बहुत पटाखे जो है बस हम लोग वही जला रहे हैं, थोड़ा से जो रोशनी वाले हो खास करके, क्योंकि ये भी मना कर रहे थे कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, कुछ नहीं करना है, बस एक दो पटाखा बस जो भी क्रैकर है, जो भी थोड़े रोशनी वाले हैं बस उनको जला लो, बात और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ बस वही एक तो मिलकर ये लोग कर रहे हैं। यहाँ मैं आज के दिन की कुछ पिक्स आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। और ये रहा मेरा Diwali vlog, जिसमें मैं और मेरे परिवार, छोटा सा परिवार कह लीजिए, बस ऐसे ही मिलकर हम लोगों ने Diwali celebrate किया। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और चलिए माता रानी सब पे कृपा बनाए रखे, माँ लक्ष्मी सबके ऊपर प्रसन्न हो। तो इसके साथ मैं अपना ब्लॉग कंप्लीट कर रही हूँ। तो वन सेकेंड, हैप्पी Diwali.